दोस्तों नमस्कार मैं मुहंत हवाइद एमटेक चैनल में फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों किसी ने सची कहा है पैर उतना ही पसारें जितनी बड़ी चादर हो चादर से ज़्यादा पैर पसारेंगे बाहर तो निकलेगा ही और ब्यापार में अगर आमदनी ही पता न हो और मेंटेनेंस खर्च अंजाने में उससे ज्यादा हो तो बिजनेस तो डूबेगा ही आमदनी और खर्च के बीच निश्ची तंतर न हो तो भी बिजनेस डूब जाता है और अगर खर्च आमदनी के बराबर हो तो बिजनेस आगे नहीं बढ़ पाता वो तो वहीं पर खड़ा रहेगा जैसे बाइक पेंड से बधा हो और एकसी लेटर दबाते रहें तो गाड़ी आगे बढ़ेगा क्या नहीं रसी को खोलना जरूरी है मतलब नल से पानी घड़े में आतो रहा है लेकिन घड़े के पेंडे पर उतना ही बड़ा छेथ है तो घड़ा भरेगा कहां से इसलिए बिजनेस में तरक्की करना है तो अपनी आमदनी के बारे में जानना बहुत जरूरी है अकसर एक दुकांदार अपने आप से और अपने साउप से इस सवाल का जवाब जानने के कोशिज जरूर करता है कि आखिर मैं कमाता की इतना हूँ मेरी आमदनी क्या है महिने में क्या इंकम है मेरा और कुछ लोग अरजुन की तरह केवल मचली की आँख को देखने में सफल हो जाते हैं बिजनेस के आमदनी को जानने में सफल हो जाते हैं अगर आप भी अपने आमदनी के आंकड़ों का अंदाजा नहीं लगा पाते हैं तो वीडियो में मेरे साथ अंतक बने रही है सायद ये वीडियो आपके बिजनेस के लिए एक टर्रिंग पॉइंट साबित हो तो आईए जानते हैं अपने साब के आमदनी को कैसे पता करें दोस्तों इसके लिए आपको थोड़ा सा पेपर वर्क करना होगा ताकि आंकड़ों के दोरा आमदनी तक पहुँचा जा सके मैं ये तो नहीं कहूंगा कि परफेक्ट आंकड़ा निकल जाएगा लेकिन सच्चाई के बहुत करिब तक पहुँचा जा सकता है सबसे पहले एक नोटबुक लीजिए इसे कागच के पनने पर मत कीजिएगा वो गुम हो जाएगा और अगर 6 माँ बाद जब आप दुबारा केलकुलेट करना चाहेंगे तो ये आंकड़ा आपके बिजनेस के इंकम कम है या ज्यादा उस आंकड़े को प्रदर्सित करेगा जिससे आप भविस्य के लिए बहतर प्लानिंग कर सकेंगे इसलिए नोटबुक का इस्तिमाल करें सबसे पहले इस तरह से पन्ने को पांच खंड में डिवाइट कर दिजिए अपने साप में आप जो भी सामान बेशते हैं हर एक सामान का नाम लिख लीजिए वो सामान चाहे छोटा हो या बड़ा उसके बाद उन सभी वेराइटी का महिने में जितनी मात्रा में आपके साप में भीक जाता है उसका क्वांटिटी नोट कीजिए उस मात्रा को नोट करते जाएए कुछ इस तरह से जैसे कोई प्रोड़क्ट महिने में पांच पिस अगर आप खरीदी करते हैं तो पांच लिख दिजिए दस पिस खरीदते हैं तो दस लिख दिजिए पचास पिस खरीदते हैं तो पचास लिख दिजिए जैसा आपका सेल है उसे नोट कर लिजिए फिर उसका खरीदी कीमत इस कालम में नोट कीजिए कि आपका वास्तविक खरीदी मुल क्या है और उसके बगल में विक्री कीमत नोट कीजिए कि आप उसे कितने में बेशते हैं वो नोट कर लिजिए और उसके बाद उस प्रोड़क्ट में आपका मार्जिन कितना बसता है उसे नोट कर लिजिए यहाँ पर अब इन आखनों को टोटल कीजिए अब आप यहां सभी आखणों को अलग-अलग केलकुलेट कर लिजे और आपके खरीदी काश्ट में बिक्री वाले कीमत में खरीदी वाले कीमत को घटा दीजे और जो पैसा बचेगा वो आपके एक महा का इंकम होगा अब कुछ इस तरह से मान लिजे कि प्रती दिन 10,000 रुपए की बिक्री है तो उसके हिसाब से 30 दिन का सेल 3,000,000 रुपए होता है और अब मार्जिन वाले कालम को टोटल कर लिजे मान लिजे लगभग 15,000 रुपए होता है तो इसका मतलब यह हुआ कि आपका एवरेज मन्थली बिजनेस इंकम 5% होता है अगर इस तरह से आप अपने ब्यापार का अंकड़ा तयार करते हैं तो अपने इंकम की जानकारी ले सकते हैं एक आउसत इंकम की जानकारी से आपको अपने बिजनेस के मेंटिनेंस और खर्च को भी मैनेज करने का आइडिया मिल जाएगा दोस्तों बिजनेश चाहे छोटा हो या बड़ा हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता फर्क इस बात से पड़ता है कि आपके बिजनेश को आपका खर्च कहीं दिमक की तरह खोखला न कर दे या कहीं आपका बिजनेश बिमार और कमजोर होकर तूट न जाए बिखर न जाए बलकि स्वस्त हो तंदुरुस्त हो और हिल्दी हो मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ कि क्या आपका बिजनेश आपके कंट्रोल में रहता है क्या आपका बिजनेस स्वस्थ और हिल्दी है अगर आप मानते हैं कि आपका बिजनेस स्वस्थ है तो आपको बहुत बहुत बधाई लेकिन अगर आप मानते हैं कि आपका बिजनेस वैसा नहीं है जैसा होना चाहिए तो comment box में अपना विचार जरूर लिखें ताके business को अपने control में रखने और business को स्वस्थ बनाए रखने के लिए क्या करें इस पर एक video जरूर बनाओ जो आपके business के लिए फायदे मंद हो और हाँ एक like अवस्य कर दीजेगा चैनल पर पहरी बार आए हो तो subscribe जरूर कर लिजे ऐसे ही useful वीडियो के लिए और साथ ही notification की घंटी को जरूर दबाद दीजेगा जय हिन वंदे मत्र